नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। यह जो लेक्चर है ये हमारा पार्ट टू है Brihaspati. देखिए, इनका जो अभी तक हमने Statecraft के बारे में हमने पढ़ लिया है, Statecraft के बारे में हमने पढ़ चुके हैं। जो आज का जो लेक्चर है वो है judicial system and inter inter state relation, न्याय व्यवस्था और अंतर्राज्यीय संबंध। यहाँ पे देखिए, Brihaspati को शुरू से करने, शुरू से स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ा सा इस पे ध्यान देना चाहूँगा कि देखिए, कई बार हम सब देखते हैं कि जो ये जो न्याय व्यवस्था है, जो वर्तमान में जो कोर्ट सिस्टम है और तरह तरह के न्यायालय हैं, तो क्या ये जो न्यायालय का जो विचार है या जो कंसेप्ट है या जो स्ट्रक्चर है, क्या ये हमें इंडियन एंशिएंट टाइम में हमें मिलता है या एंशिएंट इंडियन सोसाइटीज़ में ऐसी न्यायालयों का जिक्र है या नहीं है? तो देखिए, एक फेमस सुप्रीम कोर्ट के Justice है अब्दुल नज़ीर, उन्होंने भी एक बात कही थी कि हमें जो एंशिएंट इंडिया में जितना भी जूरिस्प्रूडेंस था, जो न्याय व्यवस्था थी या फिर जो न्याय करने का जो प्रक्रिया थी, उससे हमें सीखना चाहिए और हम बहुत सारी जो वर्तमान की जो समस्याएं हैं उसको हम पार पाएंगे। देखिए, आज के टाइम में है क्या, देखिए जो न्यायालय है वो एक अलग स्वरूप से फंक्शन करते हैं, एक पर्टिकुलर लैंग्वेज में बात करते हैं और आपको इतना कठिन हो गया है कानून कि आपको एक वकील करना ही पड़ता है। और जो भाषा जो सरल है जो कानून की, वो कहीं ना कहीं आजकल बहुत टेक्निकल हो गई है और आपको हर चीज़ समझने के लिए आपको एक वकील रखना ही पड़ेगा। तो एंशिएंट टाइम में क्या जो आज की जो प्रॉब्लम है जो न्यायालय की, क्या हम उसे ठीक कर सकते हैं? तो ये बोला गया था जो इंडियन जूरिस्प्रूडेंस है या फिर जो न्याय का जो पैमाना है या जो न्याय की बुद्धिमत्ता है या न्यायशीलता है, क्या वो आज के हमारे जो वर्तमान समय की जितनी भी समस्या है क्या उसको दूर कर सकती है? क्या हम वहाँ से कुछ ले सकते हैं जो हमारा जो ये इंडिया का जो सिस्टम है उसको और अच्छा कर सके? तो अगर आप सब चाहें तो ये इनका एक रेफरेंस दे सकते हैं अपने एग्ज़ाम में, ठीक है। बहुत सारे लोगों ने बात करी है कि नहीं, जो एंशिएंट इंडिया में जो न्याय व्यवस्था थी वो बहुत बहुत शक्तिशाली थी। आज भी देखिए, आज के टाइम में क्या है कि देखिए जो न्यायालय में जो को जो कोई भी जाता है केस, तो देखिए वो और फंसता चला जाता है, उस पर डेट पे डेट आती रहती है और हर कोई मैनिपुलेट करता रहता है, वकील जो झूठ होता है उसको भी सच साबित करने में लगे रहते हैं। तो देखिए कोई ना कोई प्रॉब्लम है और अब वो बोलते हैं कि नहीं हम तो अपना ड्यूटी कर रहे हैं, मगर ऐसा नहीं है। न्याय न्याय का न्याय की व्यवस्था का ये अंग नहीं है कि आप, न्याय का मतलब है कि जो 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 व्यक्ति निर्दोष है उसको किसी भी हालत में किसी भी तरीके की सजा नहीं होनी चाहिए।
मगर आज के टाइम में देखिए जो जो कल्प्रिट है वो निर्दोष साबित हो जा रहे हैं और इतना ज़्यादा कठिन हो गया है न्याय व्यवस्था में कि जो आम लोग हैं वो आ ही नहीं पाते। और देखिए आज के टाइम अगर आप देखिए कि अगर हम देखें तो जैसे न्यायालय में कोई मामला जाता है तो वो लटक जाता है। और अगर हम देखें इंडियन टाइम में, इंडियन सोसाइटी में, तो देखिए बहुत जल्दी फैसला हो जाता है कि क्या बोला जाता है कि चलिए मंदिर में जाके कसम खाइए। मंदिर में तो हर कोई दूध का दूध पानी हो जाता है, क्योंकि हमारी जो सोसाइटी है वो बहुत रिलीजियस सोसाइटी है। वो बोलते हैं कि पंडित जी से पता लगवा लेंगे, तो मगर उस तरीके से नहीं। मगर देखना है कि क्या आज के वर्तमान समय में क्या जो हम व्यवस्था में, जिस व्यवस्था में हम काम कर रहे हैं, क्या वो इंक्लूसिव है या नहीं है। ठीक है, इंक्लूसिव मतलब वो सबको सबको अपने अंदर समाहित कर पा रही है, नहीं कर पा रही, या एक पर्टिकुलर क्लास है उसको अपने अंदर समाहित कर चुकी है। तो न्याय व्यवस्था का यही मतलब होना चाहिए कि जल्दी से जल्दी लोगों को न्याय मिले, किसी को भी अगर कोई हानि होती है तो उसका जल्दी से जल्दी निवारण या उसकी क्षतिपूर्ति करी जाए, कंपनसेट करा जाए। बट आज के टाइम में जो न्यायालय है वो बहुत बड़ी लंबी प्रक्रिया के ही उसमें बढ़ चुके हैं या फिर डेट पे डेट आता रहता है। तो देखिए यहाँ पे जो Brihaspati को जो हम करने जा रहे हैं, देखिए Brihaspati यहाँ पे इसलिए इम्पोर्टेंट हो जा रहे हैं कि देखिए ये पहले ऐसे विचारक हैं जो न्याय का सिद्धांत का प्रतिपादन कर रहे हैं अपनी स्मृति में। देखिए सारी देखिए एक चीज याद रखिएगा, जितनी भी स्मृतियां हैं वो सारी मनुस्मृति के ही से ही डिराइव करी है, चाहे Brihaspati हो, चाहे शुक्राचार्य हो, चाहे कोई सी भी स्मृति हो या नारद स्मृति हो, सब मनुस्मृति से ही डिराइव कर रहे हैं। देखिए जो Brihaspati वहाँ यहाँ पे ना वो जुडिशियल सिस्टम को बहुत आ, अच्छा मानते हैं, क्योंकि इस ये जो है जुडिशियल सिस्टम ये किसी भी राज्य का बेसिस होगा। और देखिए Brihaspati स्मृति में देखिए स्पष्ट रूप से हमें ये मिलता है कि जो राजा का जो कंसेप्ट है या जो राजा का जो जो इंस्टीट्यूशन है, जो संस्था है, उसका अस्तित्व में आना ही ये यही कारण है कि अन्याय और अव्यवस्था को दूर करे और समाज में शांति व्यवस्था न्याय की स्थापना करे या उसका उस न्याय न्याय को व्यवहार में लेके आए, इसलिए राज्य का सृजन हुआ है। अब देखिए जो Brihaspati है, देखिए ये मान के चलिए कि Brihaspati जो है वर्ण वर्ण आश्रम या वर्ण व्यवस्था में अपना विश्वास रखते हैं और वो मानते हैं कि ये ठीक से कार्य करता है और न्याय बना रहेगा समाज में। तो Brihaspati ने तीन शब्द लेके आते हैं, एक तो लेके आते हैं धर्म न्याय के संदर्भ में, एक तो धर्म हो गया, दूसरा हो गया दंड, और तीसरा हो गया आपका व्यवहार यानी बिहेवियरल।
बिहेवियरल। देखिए इसको प्रैक्टिकल भी बोल सकते हैं आप, प्रैक्टिकल, ठीक है। देखिए और हिंदी में अगर हिंदी वाले स्टूडेंट है उसको लिखेंगे व्यवहार, यहाँ पे व्यवहार। देखिए धर्म, दंड और व्यवहार, इन तीनों को न्याय व्यवस्था के अंदर लेके आते हैं। इन तीन शब्द को वो अपनी न्याय व्यवस्था के विचार को शुरू करते हैं इन तीन शब्दों से। अब देखिए धर्म का मोटा मोटी आप सब अर्थ पता होगा आप सबको, जितना भी अभी अब तक हमने डिस्कस करा है। और जो यहाँ पे जो Brihaspati यूज कर रहे हैं ना, ये Brihaspati जो यूज कर रहे हैं ये ब्रह्मांड के लिए यूज कर रहे हैं कि जो न्याय व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए जो इस लोक में या जो इस लोक में और परलोक दोनों में ही सामंजस्य या फिर एक, एक शांति स्थापित करे। यानी अगर हम बात करें तो जैसे इस लोक में तो बोलेंगे कि लोग अपने वर्ण आश्रम में व्यवहार करें, अपने वर्णों में व्यवहार करें, स्वधर्म का पालन करें, अपने कर्तव्यों का पालन करें। से आगे जाके उनको क्या मिलेगा, मोक्ष मिलेगा या फिर उनको परम गति की प्राप्ति होगी। जो दूसरा आयाम जो है वो है दंड। देखिए धर्म और दंड जो है ना, ये दोनों एक दूसरे की कॉम्प्लीमेंट्री है, यानी दोनों के एक दूसरे के परस्पर है या फिर पूरक है, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो दंड है, जो पनिशमेंट है, ठीक है, उसका यहाँ पे ये नहीं है कि एक तरह से कि सत्ता का एक तरह से भय क्रिएट करना या फिर एक फियर क्रिएट करना, बल्कि क्या है कि एक ऐसी व्यवस्था का निर्माण करना जिसमें लोग अपना स्वधर्म का पालन कर पाए। यानी केवल और केवल और केवल राज्य जो दंड है उसका ये नहीं है कि लोगों को डराएगा या फिर आ, एकदम भय का माहौल या फिर फियर क्रिएट करेगा, नहीं, केवल और केवल ये है उसको पॉजिटिव मतलब इसको पॉजिटिव वे में कि दंड का प्रयोग इसीलिए किया जाएगा कि यहाँ पे शांति व्यवस्था बनी रहे, लोग अपनी जितनी भी आर्थिक क्रियाएं हैं उसको अपना करते रहे, स्वधर्म का पालन करते रहे। और जो व्यवहार, जो तीसरा जो आयाम है न्याय व्यवस्था का, या जो Brihaspati न्याय का तीन अर्थों में प्रयोग करते हैं, वो है व्यवहार। देखिए व्यवहार से यहाँ पे ये मतलब है कि एक ऐसा, ऐसी परिस्थिति, एक ऐसे व्यवहार का सृजन करा जाए समाज के अंदर, या एक ऐसा बिहेवियर पैटर्न क्रिएट करा जाए जिससे क्या है कि लोगों का ना किसी भी प्रकार का संदेह जो होता है ना, जो फियर होता है, या फिर किसी भी प्रकार का संदेह है या फिर किसी भी प्रकार का कंफ्लिक्ट है वो उसको खत्म करा जाए। इन तीन संदर्भों में Brihaspati ने न्याय व्यवस्था का सृजन करा है। ठीक है, पहला धर्म, ठीक है, धर्म को केवल वो लौकिक नहीं मानते बल्कि वो ब्रह्म ब्रह्मांड या फिर लोक परलोक सबकी जगह यूज करते हैं, जिसमें वो बात करते हैं कि लोग अपने कर्तव्यों का पालन करें, धर्म का पालन करें, स्वधर्म अपने वर्ण आश्रम में क्रिया करें, स्व कर्तव्यों का पालन करें, स्वधर्म का पालन करें इत्यादि। कर्तव्य प्रति परिधि से उठकर भी आ, वो इत्र लोक और परलोक की बात कर सकते हैं। दूसरा है दंड। दंड का यहाँ पे पॉजिटिव वे में करा गया है कि दंड का मतलब ये नहीं है कि एकदम फियर क्रिएट कर देना कि राजा का एकदम से भय का माहौल हो गया है या फिर एकदम क्रिएट फियर क्रिएट करना, नहीं। यहाँ पे जो दंड है उसको सकारात्मक स्वरूप में लिया गया है कि राजा को एक शांतिपूर्ण व्यवस्था कायम करनी है। और जो तीसरा है वो है व्यवहार। व्यवहार का मतलब है किसी भी प्रकार का संदेह हो या फिर एक ऐसी व्यवहार को, एक ऐसे व्यवहार का सृजन करना, एक ऐसा बिहेवियर पैटर्न क्रिएट करना कि लोग अपने आप को सुरक्षित समझें, किसी भी प्रकार का कन्फ्लिक्ट ना हो, कोई संदेह ना हो। अगर कोई कन्फ्लिक्ट है तो लोग अप उनकी कन्फ्लिक्ट या संदेह को ख़त्म करे राजा न्याय के माध्यम से। हाँ चलिए मैं अब हम बात करते हैं जो Brihaspati स्मृति है, ये तो तीन संदर्भों में अर्थों अर्थ का प्रयोग करते हैं कि ये तीन संदर्भों में अर्थ है न्याय का। अब बात करते हैं कि न्याय के साधन क्या-क्या हो सकते हैं, सोर्सेस या फिर means of justice in Brihaspati Smriti. देखिए जो Brihaspati के जो न्याय के साधन हैं उसमें देखिए जो पृथ्वीपति है वो तो सर्वोपरि है ही है, वो तो है ही है। यहाँ पे हमें ये समझना है कि देखिए सबसे पहले जो न्याय के साधन यानी सोर्सेस, ठीक है, सबसे पहले वो रखते हैं धर्म। देखिए यहाँ पे फिर धर्म का इधर क्या हो जाता है, जितनी भी श्रुति है और स्मृति है, मतलब न्याय कैसे, न्याय के साधन। फिर उसके बाद या फिर इसको आगे जाके ये धर्म शास्त्री भी हो जाएगा, जितने भी इसके ज्ञाता है। जो दूसरा न्याय का साधन है वो है व्यवहार, न्याय का साधन व्यवहार।
अब यहाँ पे जो व्यवहार है उसका उसका प्रयोग किस संदर्भ में गया है? देखिए, जो न्याय शास्त्रीय परंपरा है, जो जो परंपरा है न्याय को देने के लिए, या फिर जो न्याय शास्त्रीय परंपराओं के अनुरूप युक्ति अथवा तर्क, जो भी आपकी युक्ति है, जो भी अपील है, या फिर जो भी तर्क है, और न्याय प्रक्रिया और साक्ष्यों मतलब जो एविडेंस है तथा प्रमाण के आधार पर किया गया न्याय और लिया गया निर्णय व्यवहार शब्द के स्वरूप में प्रयोग किया गया। देखिए, व्यवहार का यहाँ पे यही मतलब है कि जितनी भी प्रक्रिया हैं, जिसमें जितनी भी युक्तियाँ हैं, जितने भी तर्क हैं, जितने भी एविडेंस हैं, उसके आधार पे अगर कोई निर्णय लिया गया है तो उसे हम व्यवहार बोलते हैं। ठीक है, तो ये दूसरा साधन है व्यवहार, कि किस तरीके से न्याय न्याय मिल रहा है, कि व्यवहार के माध्यम से, कि जितनी भी न्याय शास्त्रीय परंपरा है, जो न्याय व्यवस्था चलती आ रही है, और जितनी भी युक्तियां हैं, जितने भी तर्क हैं, जितने भी एविडेंस हैं, उसके द्वारा लिया गया कोई डिसीजन या निर्णय, उधर ही व्यवहार शब्द का अर्थ समझते हैं। अब जो तीसरा जो साधन है न्याय का, वो आपका जो Brihaspati स्मृति में हुआ है, वो है चरित्र्य। चारित्र्य, चारित्र्य। देखिए, यहाँ का मतलब, यहाँ पे जो चारित्र्य का मतलब ये है कि जो न्याय करते समय, न्याय करते समय कि वहाँ की मतलब एक तरह से ज्योग्राफी को देखना है, उस वहाँ के भूगोल को देखना। ठीक है, भूगोल। चरित्र का मतलब ये है कि जैसे देखिए कई कई जगह पे लोक परंपराएं होती है, स्थानीय परंपराएं होती है, तो यहाँ पे जो चरित्र का मतलब चरित्र नहीं है यहाँ पे, बल्कि क्या है, देश, जाति और कुल की परंपराओं का संक्षेप है। ठीक है, न्याय व्यवस्था या न्यायकरण में स्थानीय परंपराएं भी होती है, तो यहाँ पे जो जो लोकल है, लोकल ट्रेडिशन है, उसको भी देखना, उसको भी समझ के ज्ञान, वो न्याय करना। और जो चौथा जो साधन है न्याय का, Brihaspati स्मृति के अनुसार जो चौथा है वो है राजज्ञ, यानी राज्य के।
राजा के। इसका मतलब क्या है कि देखिए जब दोनों पक्ष बराबर होगा, या फिर यानी दो जो पक्ष है वो अगर बराबर बराबर अपना आर्ग्यूमेंट या फिर जो, जो भी, अ, पक्ष विपक्ष रख रहे हैं, उसके बाद जो अंतिम कोई निर्णय लेने वाला होगा तो राजा हो। ठीक है, अगर ऐसी परिस्थिति आती है कि जब दो पक्ष समान होते हैं तब ये न्याय के साधन है मनुष्य ओ Brihaspati स्मृति में। अब देखिए आगे हमें एक चीज़ और समझना है। देखिए आज मॉडर्न टाइम में हम एक, एक सिद्धांत की बात करते हैं, सत्ता का पृथक्कीकरण, यानी सेपरेशन ऑफ पावर, की जो पावर है वो एक जगह सेंट्रलिटी में नहीं है, उसको सेपरेशन में है। जैसे, अ, जो भारत के अंदर जो सेपरेशन ऑफ पावर है कि जो पार्लियामेंट है वो अपना काम करेगी, जो एग्जीक्यूटिव है वो अपना काम करेगी, जो जुडिशरी है वो अपना काम करेगी। तो देखिए यहाँ पे जो Brihaspati स्मृति है वहाँ पे सेपरेशन ऑफ पावर का जिक्र है। इन्होंने बोला है कि न्याय व्यवस्था को सु-, न्याय जो जुडिशियल सिस्टम है वो अच्छे से वर्क करे, तो इसलिए यह इम्पोर्टेंट है कि एक न्याय मंत्री जरूर होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे जो न्याय विभाग की बात करें, डिपार्टमेंट ऑफ Justice की बात करें, Brihaspati Brihaspati स्मृति, Brihaspati किसके न्याय डिपार्टमेंट की बात करें, यानी separation of power, of power. और जो दूसरा जो सिद्धांत मिलता है वो हमें डिसेंट्रलाइजेशन का मिलता है। डिसेंट्रलाइज जो न्याय व्यवस्था है, जो जुडिशियल सिस्टम है, उसमें डिसेंट्रलाइजेशन। अब देखिए डिसेंट्रलाइजेशन कैसे, देखिए जो Brihaspati स्मृति है, Brihaspati स्मृति, देखिए इसमें चार तरीके की कोर्ट, कोर्ट्स की बात की है, four type of courts, four type of courts. देखिए जो सबसे पहला जो कोर्ट है वो है स्टेशनरी, स्टेशनरी। दूसरा है नॉन स्टेशनरी, तीसरा है फर्निश्ड, फर्निश्ड, और चौथा है डायरेक्ट। आ, इन चारों को समझिए कैसे। देखिए जो स्टेशनरी कोर्ट्स हैं, देखिए ये सारे कोर्ट्स हैं, कोर्ट्स, स्टेशनरी कोर्ट्स कौन से होते हैं? जो किसी टाउन या विलेज में क्या होते हैं, फिक्स्ड होते हैं, ठीक है। जैसे दिल्ली में आप देखोगे कहाँ कहाँ पे है, पटियाला हाउस कोर्ट है दिल्ली में, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हैं जो फिक्स रहते हैं, ठीक है, वो वहीं पे रहते हैं, वो कहीं इधर उधर नहीं जा सकते। उसके बाद है दूसरा है नॉन स्टेशनरी कोर्ट्स, यानी वैसे कोर्ट्स जो यहाँ पे भी लग जाते हैं और दूसरी जगह पे भी, कि आ, जैसे होते हैं कई बार जो मूवेबल कोर्ट्स होते हैं, जो एक पर्टिकुलर फिक्स नहीं होते कि यहाँ पे प्रॉब्लम है तो हम यहाँ पे जाके अपनी सभा आयोजित करेंगे, न्याय व्यवस्था। जैसे आप देखिए कि ऐसे कोर्ट्स जो कहीं पे फिक्स्ड नहीं है, ठीक है, वो अपनी जगह और परिस्थिति बदलते रहते हैं समस्याओं मुद्दों के आधार पे, ठीक है। और तीसरा जो है फर्निश्ड। फर्निश्ड यहाँ पे ये मतलब है कि जो अपॉइंटेड बाय किंग्स, जो भी इसके अंदर जो न्याय जो न्यायाधीश होगा या Justice होगा, वो क्या होगा, अपॉइंटेड बाय क्या होगा, अपॉइंटेड बाय किंग्स, ठीक है। देखिए इस सब में किंग नहीं वर्क करेगा, क्यों? इसके अंदर जो यहाँ के जो Justice है वो वर्क करेंगे, वो गाइडेंस देंगे। और जो चौथा जो कोर्ट है, ये चार टाइप है, अपने अपने जितने भी आंसर में ये लिखिएगा अगर आप। चौथा है डायरेक्ट, ये क्या है, किंग हिमसेल्फ, किंग हिमसेल्फ और हरसेल्फ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, जो चौथा जो कोर्ट होगा डायरेक्ट, वो एक ऐसी जगह पे होगा जहाँ पे राजा खुद बैठता हो। और देखिए यहाँ पे एक चीज और समझने वाली बात है कि यहाँ पे ना Brihaspati स्मृति में कि राजा किस तरीके से बैठेगा, किस तरीके से सीटिंग प्लान होगा, इस तक के बारे में लिखा हुआ है। कैसे लिखा हुआ है? किंग को हमेशा ईस्ट की तरफ बैठना चाहिए, किंग का में हमेशा कहाँ होगा, ईस्ट की तरफ होगा। जज हमेशा नॉर्थ की तरफ होंगे, जज, ठीक है। अकाउंटेंट हमेशा वेस्ट की तरफ होगा, अकाउंटेंट, ठीक है।
और जो स्क्राइब होगा, जो स्क्राइब है, जो लिखने वाला है, वो हमेशा साउथ की तरफ होगा, स्क्राइब। यहाँ पे मनुष्य जो Brihaspati स्मृति है इसमें जुडिशियल बेंच के बारे में भी है कि तीन हो सकते हैं जज, पांच हो सकते हैं, सात हो सकते हैं। आगे हम देखते हैं जो Brihaspati स्मृति है इसमें जो जो लॉज हैं, जिसमें चौदह जो है आपके सिविल लॉज हैं, सिविल लॉज, और चार आपके क्रिमिनल लॉज है, क्रिमिनल लॉज, इन सब के बारे में जिक्र कर रहे। आगे हम देखेंगे कि वो कौन कौन से हैं। ये देखिए, ये जो आपके जो फोर्टीन्स हैं, ये जो चौदह है, ये कौन से आपके सिविल लॉज है, ठीक है। और ये जो चार हैं आपके, ये आपके क्रिमिनल लॉज है। ये ठीक है, ये क्रिमिनल लॉज ये और देखिए Brihaspati स्मृति पे देखिए न्यायालय में वयस्कता की बात करी गई है, यानी एडल्ट के ऊपर केस हुआ, यानी देखिए ऐसे ऐसे सर्कमस्टांसेस के बारे में बता रहा है कि जैसे कोई विद्यार्थी पढ़ रहा है तो उसके ऊपर केस नहीं चलेगा, कि कभी फसल होने वाली है तो उनके अभी उनके ऊपर केस नहीं होगा, तो ऐसी ऐसी व्यवस्था कर रखी है, ठीक है। उसके बाद जो न्याय सभा है वो कहाँ पे होनी चाहिए, आपका जो किंगडम है और जो दुर्ग है उसके बीच में होनी चाहिए। इन सब के बारे में जिक्र कर रखा है। और अगर हम देखिए न्याय प्रक्रिया की बात करें, जो न्याय का प्रोसीजर होगा वो क्या होगा, चार तरीके से होगा, चार स्तर पे होगा। सबसे पहले होगा जिसे बोल सकते पूर्व पक्ष, पूर्व पक्ष पाद, ठीक है। उसके बाद है उत्तर, पहला हो गया, दूसरा हो गया आंसर, तीसरा हो गया क्रियापाद, क्रियापाद, चौथा हो गया आपका निर्णय, इन चार प्रक्रिया से होकर आपका जजमेंट आएगा। देखिए अब यहाँ पे जो देखिए यहाँ पे क्या है, ये जो पाद है एक तरह से अपील करना हो गया कि इसके अंदर जो कोई विवाद का जो कोई भी कन्फ्लिक्टिंग इशू है उसको रखा जाता है, ठीक है। जो भी वादी है, जैसे मान लीजिए जिसको भी कष्ट हो रहा है, जिसको भी प्रॉब्लम है, वो पहले प्रक्रिया में अपना जो भी है एक रिटर्न एप्लीकेशन या फिर अपील करेगा। दूसरे दूसरे जो उत्तर वाला है, जो उत्तर वाला पक्ष है, उसके अंदर क्या है कि न्यायालय ना क्या करेगा, आह्वान करेगा जिसके ऊपर भी केस चल रहा है, यानी समन भेजेगा, ठीक है। उससे क्या लेगा, एक लिखित रूप में आंसर लेगा। इसके बाद न्याय प्रक्रिया आपकी प्रारंभ होगी। जो तीसरा पद, जो पद है या फिर जो पाद है, वो है जितने भी प्रमाण हैं, जो भी एविडेंस हैं, जो तीसरे वाले में देखिए तीसरा इंपॉर्टेंट है, जितने भी एविडेंसेस है, जितने भी साक्ष्य हैं या फिर प्रमाण है, सर्टिफिकेट्स हैं, जितनी भी कार्रवाई है, वो उन सब का परीक्षण होगा इसके अंदर। और इन सभी का भली भांति से परीक्षण करने के बाद निर्णय लिया जाएगा, ठीक है। और यहां पे हमें एक चीज और देखता है कि Brihaspati स्मृति में कि शपथ परंपरा थी, शपथ की जो परंपरा थी Brihaspati स्मृति में मौजूद। एक बार दोबारा से दोहरा लेते हैं। देखिए इसके अंदर कोई भी व्यक्ति जो है वो अपील करेगा, अपना जो कष्ट है वो बताएगा, न्यायालय को व्यक्त करेगा, प्रस्तुत करेगा अपने अपने जो भी कष्ट हैं। दूसरे में क्या है, न्यायालय समन भेजेगा, जो भी प्रतिवादी है, जो भी एक्यूज्ड है उसको भेजेगा और बोलेगा कि एक लिखित तौर पे एक उत्तर उत्तर जमा करिए या फिर दीजिए। उसके बाद तीसरे वाले में जो जितने भी एविडेंस है, जितने भी गवाह हैं और जितने भी कार्रवाई है, उन सब का परीक्षण होने के बाद निर्णय लिया जाएगा। ये चार तरीके से Brihaspati स्मृति में न्याय की प्रक्रिया का वर्णन है। अब इसी को आगे बढ़ाते हुए कि देखिए जो निर्णय है, जो निर्णय की जो व्यवस्था है, एक सेकेंड, जो निर्णय की जो व्यवस्था है, अब यहाँ पे देखिए किसको फॉलो करा जाएगा, आपके जो अभी हमने करे धर्म को, धर्म को, व्यवहार की व्यवहारिक है या नहीं है, निष्पक्षता को। धर्म का यहाँ पे मतलब हुआ है कि जितनी भी स्मृतियां हैं उस पे आधारित निर्णय होना चाहिए। व्यवहार का मतलब यहाँ पे यह है कि जितनी भी स्थानीय परंपराएं हैं, जो स्थानीय मान्यता है, उसके विरुद्ध न चला जाए, ठीक है। और जो जो तीसरा है, जो निष, निष्पक्षा है, उसमें क्या है कि देखिए शपथ द्वारा अगर परोक्षित निर्णय लिया जाता है, ठीक है, अगर कोई व्यक्ति जो जो तीसरा है, जो निपक्षा है, निपक्षा है, उसके अंदर देखिए दो है। अगर कोई व्यक्ति सप, अगर जो जज है वो अगर शपथ के माध्यम से कोई निर्णय दे रहे हैं, ठीक है, शपथ द्वारा परोक्षित निर्णय क्या होगा, धर्मानुकूल होगा, ठीक है। और अगर प्रमाण द्वारा किया गया निर्णय है तो उसे व्यवहार कहेंगे। अगर कोई व्यक्ति जो न्यायाधीश है अगर वो प्रमाण द्वारा न्याय कर रहा है तो उसे व्यवहार कहलाएगा, ठीक है। तो एक धर्मानुकूल और व्यवहार। अब देखिए अगर हम देखें मॉडर्न टाइम में, जो मॉडर्न टाइम में अगर देखेंगे जो पनिशमेंट है, मॉडर्न टाइम में अगर जो पनिशमेंट है उसे तीन तरीके से देखा जाता है, या फिर जो जजमेंट होता है, जो निर्णय होता है उसको तीन तरीके से, या तो कोई व्यक्ति प्रतिशोध की भावना से, ठीक है, कि प्रतिशोध लेना है उसके लिए जजमेंट, या फिर अपराध का जो अनुपात है उसी अनुपात में दंड देना, या तीसरा हो गया सुधार की भावना। तो देखिए जो प्रतिशोध की भावना है ना, इसको Brihaspati ने रिजेक्ट करा है। उन्होंने ये बोला है कि देखिए न्याय का मतलब ये नहीं है कि प्रतिशोध की भावना से दूसरे को आहत करना, नहीं, यहाँ पे न्याय का अर्थ ये है कि सत्य स्थिति को पता लगाना और वास्तविक जो अपराधी है उसको दंड देना, प्रतिशोध लेना नहीं, वास्तविक जो अपराधी है उसको दंड देना, यानी घटना का संपूर्ण ज्ञान प्राप्त करना, कंटेक्स्ट मैटर करता है, उसको समझना। देखिए अगर हम इसी निर्णय को थोड़ा सा और आगे बढ़ा के पढ़ें तो देखिए यहाँ पे मेरा यही कहने का मतलब है कि देखिए जो निर्णय है या जो जजमेंट है, जो जजमेंट है वो दो सिचुएशन में आपका आएगा, ठीक है। जजमेंट इन डाउट फुल केसेस, ठीक है, संदेह वाले, और एक है नॉर्मल केसेस, नॉर्मल केसेस। देखिए अगर डाउटफुल केसेस में होगा, यानी कोई अच्छे से प्रमाण नहीं मिलता या साक्ष्य नहीं मिलता, तो क्या होगा, जितने भी मॉरल लॉज हैं उसके अकॉर्डिंग, जितनी भी स्मृतियां हैं, जो श्रुति है उसके आधार पे, और जो पहले के जो केसेस हैं, जितने भी पुराने केसेस हैं, ठीक है, या फिर जो केसेस का जो मुद्दा है या जो आधार है उसके हिसाब से कि कौन सा केसेस कितना वेटेज रखता है, ठीक है, जो परंपराएं हैं वो यहाँ पे महत्वपूर्ण हो जाती है अगर डाउटफुल केसेस है। परंपराएं क्या कहती है, वो जो स्थानीय परंपराएं हैं, और जो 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 किंग द्वारा जो पहले के जो आदेश है या पहले के जो इरिडिक्ट्स है या फिर जो पहले का कोई विचार है उसके आधार पे, या फिर पहले का जो राजा ने कोई केस पे अगर इसी ऐसे ही सिमिलर केसेस पे अगर कोई जजमेंट दिया तो उसके आधार पे। अब देखिए जो नॉर्मल केसेस है उसमें किस तरीके से जजमेंट होगा या निर्णय होगा। देखिए Brihaspati यहाँ पे देखिए जो नॉर्मल केसेस में क्या होगा, एविडेंस के ऊपर बेस्ड होगा। दूसरा होगा इन्फ्रेंस, यानी पहला तो हो गया प्रमाण या साक्ष्य, दूसरा हो गया अनुमान, इन्फ्रेंस, ठीक है, अनुमान, इन्फ्रेंस, ठीक है। तीसरा हो गया लॉज, लॉज के अकॉर्डिंग होगा जजमेंट, लॉज। चौथा हो गया यहाँ पे फिर चौथे वाले में इरिडिक्स ऑफ किंग्स, यानी या तो किंग का कुछ पहले का जो कुछ लिखा हुआ है या फिर पहले का कोई जजमेंट है उसको यूज करा जा सकता है, ठीक है, इत्यादि। और जो चौथा एक और ऐड कर सकते हैं कि लोकल यूजेस ऑफ ट्रेड, यानी ये अर्थ अर्थतंत्र को किस तरीके से आ, आ, फैसिलिटेट करेगा या बढ़ावा देगा या उप, वो उपयोग में मदद करेगा, ठीक है। तो ये सब आधार होते हैं नॉर्मल केसेस, जो किस तरीके से जजमेंट आएगा, डाउटफुल केसेस में किस तरीके से जजमेंट आएगा, वो यही सब पैमाने हैं। देखिए एक ये रेफरेंस है प्रगनाया, यानी पहले का जजमेंट, कि राजा ने पहले क्या एक जजमेंट दिया था इस इस केसेस पे, तो वो दोनों में आएगा, चाहे डाउटफुल हो या फिर नॉर्मल केसेस हो।
अब जो, जो अंतिम जो पार्ट है वो है अंतर्राज्यीय संबंध। देखिए जो Brihaspati है वो ये महत्वपूर्ण मानते हैं कि जो राज्य है उसकी पड़ोसी देश या फिर उसके मित्र और अरिमित्र यानी फ्रेंड्स नेबर या फिर जो एनिमीज नेबर बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए क्यों इंपॉर्टेंट है, देखिए आज से पहले आज, आज वर्तमान स्थिति में जैसे यूएन जैसी संस्थाएं हैं तो वो राज्य के व्यवहार को कहीं हद तक कंट्रोल करती है, मगर देखिए उस समय जो, जो प्राचीन काल था या जो पुरातन काल था उसमें ऐसी कोई सुपरवाइजिंग अथॉरिटी नहीं थी राज्य के व्यवहार को कंट्रोल करने के लिए। तो यहाँ पे नियमों की आवश्यकता हो जाती है, तो नियमों पे ज़्यादा बल दिया जाता है कि किस तरीके से युद्ध करना है, किस तरीके से युद्ध में इंगेज होना है। और इसी प्रकार फिर वो जो Brihaspati है अपनी सिद्धांत देते हैं, जैसे कि षड्गुण्य थियरी है, अष्टादश मंडल है इत्यादि होगा। तो Brihaspati सबसे पहले इंट्रोड्यूस करते हैं Brihaspati अष्टादशक मंडल, ठीक है, जिसे कौटिल्य में राजमंडला मिलता है, मगर जो Brihaspati जो यूज करते हैं वो अष्टादशक मंडल है। देखिए इसमें आठ लोग हैं, ओ सॉरी आठ एंटिटी शामिल है, इकाइयाँ शामिल है, ठीक है। तो सबसे पहले एक जो विजिजिशु है, यानी विजिजिशु यानी राजा जिसको, दूसरे के बाद दूसरा है मित्र, फिर तीसरा है मित्र का मित्र, मित्र का मित्र, इसका लगा लीजिए, इसको लिख दीजिए किंग, इसको लिख दीजिए फ्रेंड और friends friend, friends friend, friend of friend, ठीक है, फ्रेंड ऑफ फ्रेंड। चौथा हो गया आपका अमात्य, अमात्य। पांचवा हो गया आपका राष्ट्र कह लीजिए, ये जनपद कह लीजिए, राष्ट्र लीजिए और जनपद भी लिखते हैं, जनपद। उसके बाद आपका हो गया दुर्ग, उसके बाद हो गया आपका कोष यानी ट्रेजरी, उसके बाद आपका हो गया दंड यानी आपकी आर्मी। ठीक है, इस अष्टादशक मंडल का सिद्धांत का प्रयोग करते हैं आ, अपनी विदेश नीति को क्रियान्वित करने के लिए, या फिर जो मित्र है, जो शत्रु है, जो उदासीन राज्य है, जो एक बड़ा जो जैसे मान लीजिए एक राज्य ये आप हो गए, उसके बगल में आपका दूसरा शत्रु हो गया, मित्र हो गया, कुछ ऐसे राज्य जिनको लड़ाई झगड़े से कोई मतलब नहीं है, उदासीन हो गए। तो ये जो बड़े वाले वृत्त के अंदर में किस तरीके से राज्य व्यवहार करेगा, ठीक है, वो अष्टादशक इस तरीके से व्यवहार करेगा, इन सिद्धांतों के अनुरूप व्यवहार करेगा। फिर उन्होंने षटगुण थ्योरी प्रस्तुत करी। अब देखिए षटगुण थ्योरी क्या है, जो कि हमें कौटिल्य में भी मिलती है, बट जो Brihaspati है वो क्या है, कौटिल्य से पहले आए हुए हैं। और ये जो अर्थशास्त्र के जितने भी जैसे कि मैंने बताया जितनी भी स्मृतियां हैं, इन सब मनुस्मृति से अपना आ, कहीं ना कहीं ज्ञान को उपलब्ध कर पा रही है या फिर ले पा रही है। तो षटगुण्य थ्योरी, षटगुण थ्योरी में देखिए जो षटगुण जो थ्योरी है, षटगुण्य सिद्धांत कह लीजिए, सिद्धांत, इसमें सबसे पहले ये संधि यानी ट्रीटी, संधि। दूसरा हो गया आपका विग्रह, विग्रह। तीसरा जो ये जो यूज करते हैं वो रखते हैं स्थान को, ये अंतर है, ठीक है। चौथा हो गया आपका यान, पांचवा हो गया आपका संशय, छठा और छठा हो गया आपका द्वैधी भाव, द्वैधी भाव, द्वैधी भाव।
और यहाँ पे देखिए ये जो षटगुण थ्योरी है, ठीक है, इसका ये बोलते हैं कि देखिए पृथ्वीपति जो राजा है ना, जो पृथ्वीपति है, पृथ्वीपति अकॉर्डिंग टू Brihaspati, पृथ्वीपति ही इन षडगुण थ्योरी को ही अप्लाई करेगा और साथ में आमात्य जो है, जो मंत्री हैं आमात्य, वो भी इन नीतियों का अनुसरण करेंगे। अब एक बार इनको ध्यान से देख लेते हैं। देखिए संधि का यहाँ पे ये मतलब है कि जो भी राज्य है, मान लीजिए ए राज्य है, वो अपने बड़े वाले राज्य या स्ट्रॉन्ग राज्य से संधि कर ले, ठीक है, तो संधि कर लेना। और जो दूसरा है वो है विग्रह, यानी वार कर देना, ठीक है। कोई बड़ी बड़ा राज्य है और आप जानते हैं कि उसकी आर्मी जो है उसको आप अच्छे से डिफीट कर पाएंगे, तो वॉर कर देना, विग्रह। जो यहाँ पे देखिए जो कौटिल्य है, जो कौटिल्य है वो स्थान का प्रयोग नहीं करते, वो किसका यूज करते हैं, आसन, ठीक है, आसन का मतलब न्यूट्रलिटी। मगर यहाँ पे जो Brihaspati है वो स्थान का प्रयोग करते हैं। देखिए स्थान जो है Brihaspati के लिए वो इस बात का सूचक है कि शांति व्यवहार की नीति अपना लेना, शांति व्यवहार की नीति अपना लेना। और जो चौथा है यान, यान का मतलब होता है मार्चिंग, कि आप एक तरह से एक, एक थ्रेट के रूप में आ, मार्च कर रहे हैं अपने जितने भी एनिमी है उसकी तरफ। और जो पांचवा है वह है शंसन। शंसे का मतलब होता है अलायंस, अलायंस बना लेना, ठीक है, अलायंस बना लेना, बहुत अन्य अन्य राज्यों से अलायंस कर लेना। और छठा है द्वैधी भाव। द्वैधी भाव का मतलब यह होता है making peace with one and and war with another, कि एक तरफ तो आप एक से दोस्ती कर रहे हो, दूसरी तरफ से युद्ध कर रहे हो दूसरे से, ठीक है। तो ये षटगुण थ्योरी था Brihaspati का। देखिए कौटिल्य ने भी इसी को ही अपनाया, मगर जो ये जो शब्द का हेरफेर है, कौटिल्य न्यूट्रलिटी की बात करते हैं, मगर यहाँ पे जो स्थान है वो शांतिपूर्वक व्यवहार की नीति अपना लेना इत्यादि की बात करते हैं Brihaspati. आगे जो Brihaspati है वो दो उपाय, दो अप्रोचेस बताते हैं फॉरेन पॉलिसी के, जिसमें से एक तो होता है जो नॉर्मल सिचुएशन हो, यानी सामान्य परिस्थिति, सामान्य परिस्थिति।
सामान्य परिस्थिति में आप किस तरीके की नीतियों को अपनाएंगे, और होता है एक होता है विशेष। देखिए सामान्य में आप किस तरीके से व्यवहार करेंगे, सबसे पहले होगा साम, उसके बाद जो Brihaspati यूज करते हैं वो दान, भेद और दंड। और विशेष में वो बात करते हैं वध और शरण, यानी आप किस तरीके से जो अंतर्राष्ट्रीय जो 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 आपका जो सर्कल है, राज्यों का सर्कल है, आप किस तरीके से अप्रोच करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, साम, कि अगर आपकी जो पड़ोसी राज्य है अगर उससे अगर किसी तरीके का कंफ्लिक्ट होता है तो उसको कैसे समाधान करेंगे। ठीक है, अगर दोनों में मतभेद होता है तो किस तरीके से उसको समाधान करेंगे। तो यानी दोनों का आर्गुमेंट समझ के अच्छे से बातचीत करके, तो साम। ठीक है, उसके बाद आता है आपका, अब देखिए यहाँ पे जो कौटिल्य है वो साम दाम दाम वर्ड यूज करते हैं, ठीक है, मगर यहाँ पे जो Brihaspati है वो दान शब्द का यूज करते हैं कि पद, व्यवहार, मान इत्यादि का दान करना, कि जो पड़ोसी राज्य है उसको किसी और कोई और स्टेटस दे दिया या फिर उसका मान बढ़ा दिया इत्यादि। उसके बाद है भेद। भेद का मतलब होता है जो पड़ोसी राज्य से आप आप एक तरफ से उसको उसके भेद को जानते रहो। उसके बाद है दंड, उसके बाद है सीधा अटैक कर देना या फिर दंड देना उसको। जो विशेष जो उपाय है उसमें क्या है, वध करना या शरण दे देना इत्यादि। ये हुआ आपका Brihaspati का अंतर्राज्य संबंध। देखिए ये जो कौटिल्य है और जो Brihaspati हैं दोनों ही अर्थशास्त्र ट्रेडिशन से आते हैं और दोनों की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है कि राज्य में किस प्रकार से उत्पादकता या फिर जो शांति स्थिति है, लोग अपने धर्म का पालन करें, ऐसी व्यवस्था का सृजन करना।